एसएससी जीडी के गणित के क्लास में आपका आमंत्रण है, वेलकम है। और अगर आप गणित में कमजोर हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहां पर जो है जैसे सिखाया जाता है वो है कि अगर आप जोड़ घटाव गुणा भाग ही जानते हैं, हमें हम ये मान के चलता हूं कि बस इतना ही आपको आता है, उसी से मैं पूरे को करता हूं। इसके लिए सवाल थोड़े लंबे हो जाते हैं समझाने का, लेकिन सब कुछ होता है। और ये मान के चलता हूं कि इससे ज्यादा आपको नहीं आता है, वहां से मैं समझाना शुरू करता हूं। आज अनुपात का दूसरा क्लास है, चार क्लास हो चुके हैं। इसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन पे प्लेलिस्ट का दिया हुआ है। तो चलिए क्लास आगे बढ़ाते हैं। इस सवाल में बोला है एक कंपनी में पुरुषों और महिलाओं की संख्या का अनुपात फाइव is to four है। पुरुष और महिला का अनुपात पांच अनुपात चार है। यदि पुरुषों और महिलाओं की संख्या में क्रमशः सोलह प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत बढ़ा दिया जाए, ध्यान दीजिएगा यहां हल्का सा ट्रिक्स खेलेंगे, ध्यान में रखिएगा। सोलह प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत संख्या में नहीं बढ़ाया, प्रतिशत में बढ़ाने के लिए बोल, बोला है। तो पुरुष और महिलाओं का नया अनुपात क्या होगा? मतलब ये सोलह परसेंट और पंद्रह परसेंट जब बढ़ा देंगे इसमें आप, तो फिर वो अनुपात क्या होगा? ठीक है, ये आपका आ, देख लीजिए, ये सत्रह ग्यारह इक्कीस को शिफ्ट थ्री में आया हुआ था। तो देखिए पहले जो बोला इसमें जो है ना, आप जानते हैं हम अगर पहले लिखते तो क्या लिखते, पांच फाइव एक्स बटे फोर एक्स लिखते। अभी भी हम वही लिख रहे हैं, खाली देखिए पांच और एक्स के बीच में थोड़ा जगह दे दिया है, फोर और एक्स के बीच में दो जगह दे दिया है। अच्छा, प्रतिशत का मतलब क्या होता है? प्रतिशत का मतलब दो शून्य। तो हम यहां पे पकड़ लेते हैं कि दो शून्य है, ठीक है ना, दो शून्य है, तो 500 का 16% क्या होगा? चलिए हम थोड़ा सा करके देख लेते हैं। सोलह पच्चीस अस्सी होता है जी, ठीक है ना। हम 500 का अगर मैं 16% लूं तो क्या करूंगा, 500 गुणे सोलह बटे सौ ही करूंगा ना। तो जैसे ही सोलह बटे सौ करूंगा, शून्य शून्य कट जाएगा, ठीक है। ये शून्य ये शून्य ये शून्य ये शून्य से कट गया, तो पांच को सोलह से गुना किया तो अस्सी हुआ, तो ये बढ़ा। तो पहले क्या था, पहले हमने 500 पकड़ा था और इसमें बढ़ कितना गया, अस्सी और बढ़ गया, तो कितना हो गया, ये 580 हो गया। उसी तरह इसको मैं अगर 400 पकड़ लेता हूं तो 400 का 15% कितना होता है, तो फिर वही 400 गुने पंद्रह बटे सौ होगा। तो सीधी बात है, आप देख लीजिए, सुनना सुनना कट जाएगा, है ना।
तो फिर शून्य शून्य अगर कट गया तो पंद्रह चौके साठ हो गया, तो ये बराबर 460 हो गया जो मैंने लिखा। अब देखिए ये 580 या 460, एक्स को एक्स से काट दिया, शून्य को शून्य से काट गया, तो अंठावन बटे छियालीस हुआ। ये भी दो से कटता है, उनतीस दूनी अंठावन होता है, ये उनतीस लिखा मैंने, और ये छियालीस को भी दो से काटते हैं तो तेईस होता है। तो इस तरह से जो इसका उत्तर है उनतीस बटे तेईस है। आशा करते हैं कि आप एकदम सही रूप से इसे समझ चुके होंगे। देखिए इसमें बोला गया है दो व्यक्ति हैं पी और क्यू, उनका आयु का अनुपात फाइव इज टू सेवन है, पांच अनुपात सात है जो वर्तमान की है। बोलता है फिर आठ वर्ष पहले, माने आठ साल पहले उनका उम्र का अनुपात क्या था, सात अनुपात तेरह था, ठीक है ना, पी और क्यू। अब बोलता है कि क्यू की वर्तमान आयु क्या है, पी और क्यू की वर्तमान आयु क्या है, ठीक है ना। तो इस सवाल में देखिए पहले तो five x is to seven x पांच अनुपात सात है पी और क्यू का, तो हम ऐसे लिख सकते हैं। तो इसका मतलब पी आज के दिन में पांच एक्स है, ठीक है ना, और क्यू जो है आज के डेट में क्या है, सेवन एक्स है। लेकिन अब आठ साल पहले की बात करता है, तो आठ साल पहले पी कितना होगा, पी जो होगा आठ साल पहले क्या होगा, फाइव एक्स माइनस एट होगा। क्यू जो होगा सेवन एक्स माइनस एट होगा, बराबर क्या होगा, सात अनुपात तेरह होगा, ठीक है, ये तो बोला हुआ है। अब देखो यहां से सीधा सीधा जो है हम एक ट्रांसपोज की एक्टिविटी करते हैं, पक्षांतर की। देखो इसे हम छोटे में करने के लिए करते हैं, ठीक है ना। तो हम जानते हैं, हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि जब ये गुणा होगा तो ये तेरह जो है, तेरह जो है पांच से गुणा करेगा, तो तेरह से पांच से गुणा करेंगे तो क्या होगा, पैंसठ एक्स होगा, ठीक है। और जो है सात से जब हम इसको गुणा करेंगे सेवन एक्स को, तो क्या होगा, ये उनचास एक्स होगा, ठीक है। अब जब हम दोनों के सामने देखो प्लस है, इसके लिए क्या होगा, इनका अंतर निकालेंगे, मतलब पैंसठ से हम उनचास को घटाएंगे, ठीक है, तो यहां पे आएगा सोलह साल, ठीक है, ये एक्स है, ये भी एक्स होगा। ये समझ गए? देखो ये मैं तीसरी बार कर रहा हूं, आसान है। अब देखो यहां पे भी है तेरह अठे और सात अठे, ठीक है ना। कैसे करते हैं, तो हम इसको लिखते हैं सोलह एक्स। अब देखो फिर क्या करेंगे, तेरह को आठ से गुणा करेंगे, सात को आठ से गुणा करेंगे, तो इसको गुणा नहीं करेंगे, आठ तो आठ है ही है, तेरह से सात को हम घटा देंगे। तेरह से जब सात को घटाएंगे तो छह होगा और छह को हम आठ से गुणा करके अड़तालीस लिख दिए। देखो ये हुआ कैसे था, मैं अगर तेरह को आठ से गुणा करता, ठीक है ना, तो तेरह अठे क्या होता है, एक सौ चार होता है, ठीक है, ये तेरह और सात अठे क्या होता है, छप्पन होता है, ठीक है। चौदह से छह अगर घटाएंगे तो आठ होगा, नौ में से पांच घटाएंगे तो चार होगा। तो इसको एकदम सिंपल वे में कर लेने के लिए इतना हम कर लेते हैं। अब सोलह एक्स बराबर अड़तालीस है, तो देखो हम एक को ऐसे सीधा काटते हैं, सोलह तिया अड़तालीस, तो x बराबर क्या हो गया, x बराबर तीन हो गया, ये आ गया ना। अब अगर x बराबर तीन है, मेरा देखो p की उम्र तो फाइव एक्स है, तो पांच को तीन से गुना करेंगे, क्यू की उम्र तो है और वर्तमान ही पूछा है, तो दोनों को खाली तीन से गुना कर देना है, तो P की वर्तमान उम्र जो है पंद्रह साल हो जाएगी, क्यू की जो वर्तमान उम्र इक्कीस साल हो जाएगी। ये यहां पर दिया हुआ है और यही जो है आपका पंद्रह और इक्कीस जो है यही आंसर है। तो देखो यहां पर जो ये बार बार मैं कर रहा हूं, तीन चार बार जैसे करते हैं ना, और आप भी प्रैक्टिस करते नहीं, ऑटोमेटिक हो जाता है। ये एक समीकरण है, लेकिन आपको एग्जाम को क्रैक करना है, तो समीकरण को पहले पहले दिन में मैंने पूरा लिख के पूरा सॉल्व करके दिखाया। अब इसको थोड़ा सा शॉर्टकट करने की आपको भी कोशिश करना होगा, तभी जाके समय के साथ जो है ना आप परीक्षा को कंप्लीट कर पाएंगे। तो चलिए फिर अगले सवाल पे चलते हैं। दो संख्या नौ अनुपात ग्यारह है बताया गया है, और उनका महत्तम समावर्तक, ध्यान देंगे लघुत्तम नहीं है, महत्तम समावर्तक तेईस है, तो दोनों संख्याओं में कितना अंतर है। देखिए इसको जानते हैं ना तो इससे आसान कोई सवाल होता ही नहीं है। तो पहले देखो ये अगर अनुपात में है दोनों संख्या, तो हम कैसे लिखेंगे इसको, नाइन एक्स और ग्यारह एक्स, क्या बोलेंगे, नाइन एक्स जो है ये पहली संख्या है, ग्यारह एक्स दूसरी संख्या है। और महत्तम समावर्तक मतलब क्या है, पहली संख्या में भी तेईस वर्तमान है, विद्यमान है, किसमें, पहली संख्या में। ग्यारह एक संख्या में भी तेईस विद्यमान है, तो कैसे विद्यमान होगा भैया, सीधा तेईस से गुणा कर दो ना। तो कहने का मतलब है कि नौ को हमने तेईस से गुणा कर दिया, ये देखो महत्तम समावर्तक था, x के जगह पे हमने महत्तम समावर्तक से गुणा कर दिया, ये भी x जो लिखा हुआ था महत्तम समावर्तक से गुणा किया। अब दे दनादन गुणा किया, तो गुणा कीजिएगा, ठीक है ना। अब गुणा क्या कीजिएगा, नहीं थोड़ा सा रुक जाइए, क्या कि देखिए दोनों में तेईस है ना, तो तेईस को कॉमन ले लो ना यार, तेईस को कॉमन ले लिया, और आपने घटाना है ना, ग्यारह से नौ घटा दिया। हमें क्या करना था, इसको गुना करके इसको गुना करके घटाना था। चूंकि दोनों में तेईस था तो हमने तेईस कॉमन ले लिया, बाहर ले लिया। अब ग्यारह माइनस नौ कर दिया इसमें, ठीक है ना, ये तेईस दोनों में है इसलिए कॉमन ले लिया, ग्यारह से नौ घटा दिया। तो ग्यारह से नौ घटाएंगे तो क्या होगा, दो होगा। दो होगा तो तेईस गुने दो हो गया, बराबर छियालीस होगा। देखो यहाँ पे गलती टाइपिंग हो गया है, ये छब्बीस नहीं होगा, ये छियालीस होगा, ठीक है। तो इसको हम काट देते हैं, ये आंसर जो है छियालीस होगा। तो आप समझ गए, ये इसका आंसर है, ठीक है। ये टाइपिंग मिस्टेक था। चलिए अब अगले सवाल पे चलते हैं। इस सवाल को देखिए, बोलता है तिहत्तर हजार पांच सौ की एक धनराशि को ए बी सी डी में तीन अनुपात सात अनुपात नौ अनुपात ग्यारह इसमें विभाजित किया जाना है। मतलब ये तीनों अनु चारों अनुपात मिलके कितना अमाउंट है, तिहत्तर हजार पांच सौ। बोलता है ए और डी के हिस्सों का योग कितना होगा। तो देखो इस सवाल को पढ़ के रुपया एक साथ बोला है तिहत्तर हजार पांच सौ, अनुपात में चार गो का अनुपात दिया हुआ है थ्री अनुपात सात अनुपात नौ अनुपात ग्यारह। तो फिर हम कैसे लिखेंगे, A B to B is to C is to D, यही है ना, ए बी सी डी। नीचे क्या दिया है तीन सात नौ ग्यारह, मतलब ए तीन है, बी सात है, सी नाइन है, ग्यारह डी ग्यारह है। और हम जब इसको लिखते हैं तो एक्स में लिखते हैं तो क्या कर दिए, तीन के सामने एक्स बैठा दिया, सेवन के सामने एक्स बैठा दिया, नौ के सामने एक्स बैठा दिया और डी के सामने एक्स बैठा दिया। अब इसको हम जोड़ते हैं, जोड़ते हैं तो नौ और ग्यारह बीस, सात और तीन दस, बीस और दस तीस, मतलब थर्टी एक्स हो गया। अब तीस एक्स है, ये चारों का जो अनुपात का जो है राशि है वो तीस तीस एक्स है, और बोलता है कि चारों का अनुपात जो है तिहत्तर हजार पांच सौ है। तो मेरे लिए क्या हुआ, तीस एक्स बराबर तिहत्तर हजार पांच सौ है, ठीक है ना। तो हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, पक्षांतर करेंगे तो क्या होगा, तीस नीचे चला जाएगा। हमने इसको किया नहीं है, चलिए हम कर लेते हैं। तो हम कर लेते हैं तो हम करके दिखा देते हैं। तो हम सीधी सीधी बात है, तिहत्तर हजार हम पांच सौ लिखते हैं, ठीक है, और इसे हम तीस से भाग देते हैं, तो देखो सुनना से सुनना तो हमने कहा, अब हमने याद कराया था तुम्हें विभा विभाजकता का नियम। ये संख्या कटेगा या नहीं कटेगा मुझे पता नहीं है, तो हम क्या करेंगे, पांच तीन आठ इस अंकों को जोड़ेंगे। पांच तीन आठ, आठ और सात पंद्रह। अब पंद्रह तो तीन से कटता है, जब पंद्रह अगर तीन से कटता है तो मतलब ये भी कटेगा। अब हम काटना शुरू करते हैं, तो देखो तीन दूनी छह, तो ये क्या हो गया, तेरह हो गया, है ना। मन की आंख से देखते हैं तो तीन चौके बारह, ठीक है, तीन चौके बारह, तेरह में से बारह घटाया तो एक बच गया, ठीक है। अब ये पांच बचा हुआ है, पांच हमने उतार दिया तो तीन पचे, तीन से भाग दे रहे हैं, तीन पचे पंद्रह हो गया। अब देखो ये शून्य बचा हुआ है, इस शून्य को हमने उतार दिया तो बराबर देखो चौबीस सौ पचास हो गया। यही x का मान चौबीस सौ पचास हुआ। अब मेरे को बोलता क्या है, मेरे को बोलता है कि भैया ए और डी का हिस्सा कितना होगा। अब ए का डी कित-, कितना हिस्सा है, थ्री एक्स है, डी का कितना है, ग्यारह एक्स है, तो बराबर कितना हुआ, चौदह एक्स हो गया। तो हम तीन प्लस ग्यारह चौदह एक्स मतलब चौबीस सौ पचास को हम चौदह से गुना करेंगे। अब इतना तो करिए लीजिएगा, चौदह जीरो का जीरो, चौदह पच्चीस सत्तर का शून्य, हाथ में रहा सात, ठीक है ना, चौदह चौके छप्पन, छप्पन और सात तिरसठ का तीन, हाथ में रहा छह, चौदह दूनी अट्ठाईस और छह क्या हुआ, चौंतीस हुआ, तो तैंतालीस हजार तीन सौ हुआ। यही उत्तर हुआ। क्यों, ये जो चौदह एक्स किसका है, ये ए और डी के राशि का है। ए का थ्री एक्स था, डी का ग्यारह एक्स था, तो चौदह एक्स था, चौदह एक्स बराबर कितना हुआ, चौंतीस हजार तीन सौ। यही जो है इसका उत्तर है। तो आशा करते हैं इस सवाल को आप एकदम सही रूप से समझ गए होंगे। इस सवाल में बोला गया है ए और बी की आयु का आय का अनुपात फोर इस टू फाइव है, ठीक है। व्यय का अनुपात मतलब खर्चे का अनुपात दो अनुपात तीन है, ठीक है। और बोलता है ए और बी क्रमशः सात हजार दो सौ और छह हजार रुपए की बचत करता है, तो पूछता है ए की आय क्या है। देखो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान होते हैं, थोड़ा सा समीकरण में इसमें एलिमिनेशन मेथड को लगाना पड़ता है। हल्की सी चीज है और ये बार बार आता रहेगा, तो हम बेसिक को साथ में चल रहे हैं तो मतलब एलिमिनेशन की विधि, विलोपन की विधि को भी थोड़ा ध्यान से समझ लेंगे। तो चलिए, जैसे बोला आय बोला हुआ है, हमने आय देखो चार अनुपात पांच है, हमने फोर एक्स अनुपात फाइव एक्स लिखा, चूंकि ए फोर एक्स को रेड में लिखा और ये किसका है, ए का है, ठीक है ना, और नीचे क्या है, बी का है, ये बताया ही हुआ है मुझे। फिर मुझे खर्चे का दिया है, व्यय का दिया है, तो हमने व्यय लिख दिया। अनुपात जो है हमने दो अनुपात तीन, तो two x two Y, sorry two Y, देखो यहां पर हमने वाई ले लिया, क्यों? आय जब हम एक्स में लिख लिए हैं, आमदनी है, तो खर्चा को हम वाई में लिखना होगा, इसे आप याद रखेंगे, इसे भूल जाएंगे तो गणित जो है गड़बड़ हो जाएगा। तो आय और व्यय, अब आय से जो आप इनकम करते हैं उससे खर्चा अगर निकाल दीजिएगा, वही तो सेविंग है ना। तो यहां पर जो बचत जो बोला है वो क्या हुआ, देखो फोर एक्स ए का आय था और व्यय मतलब खर्च हुआ टू वाई, तो four x minus two Y ये जो है ये ए का बचत हुआ। उसी तरह बी का बचत और ए का बचत क्या बोलता है, सात हजार दो सौ, तो four x minus two Y बराबर सात हजार दो सौ, देखो ए का ये बताया हुआ है और मेरे को एक समीकरण मिला है यहां पर। उसी तरह five x minus three Y बराबर क्या होगा, छह हजार ये दिया हुआ है। देखो क्योंकि बी की आय फाइव एक्स है और खर्चा थ्री वाई है, इसको घटाएंगे तो ये हमें दिया हुआ है बराबर छह हजार होगा। अब देखो हमारे पास एक समीकरण आया, एक्स और वाई का समीकरण, इसमें हम एलिमिनेशन मेथड या विलोपन विधि को लगाएंगे। इसे जरा समझ लें, ये क्या है, चार है, ये क्या है, पांच है। हमें अगर इस, इन दोनों एक्स को हटाना है तो ये भी वही संख्या होना चाहिए जो नीचे वाला होगा। तो हम सीधा क्या करते हैं, हम देखिए सीधा जो है इस पांच को लेके, ध्यान से दीजिए, नीचे के इस पांच को लेके, ठीक है ना, हम इसे भी गुणा कर देते हैं, हम इसे भी गुणा कर देते हैं और हम इसे भी गुणा कर देते हैं। तो क्या हुआ, पांच को अगर फोर एक्स से गुणा करेंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी एक्स। ये यही यही जो हम मेथड कर रहा हूं ये विलोपन है, मतलब मैं एक्स को छांट के निकाल दे रहा हूं। तो मेरा क्या हुआ, ये देखो हमने पांच से गुणा किया, पांच से चार को गुणा किया बीस एक्स, पांच को दो से गुणा किया दस वाई। अब पांच से मैं सात हजार दो सौ को गुणा कर रहा हूं तो पांच दूनी दस का शून्य हाथ में रहा एक, पांच सते पैंतीस और एक छत्तीस, तो मतलब बराबर जो है छत्तीस हजार हो गए। अब जैसे मैंने पांच से गुणा किया आपको दिखाया, उसी तरह अब मैं चार से गुणा कर रहा हूं, ठीक है ना, चार से इस नीचे के तीनों को गुणा कर दूंगा। तो चलिए गुणा करके लिखता हूं, तो ये भी बीस एक्स हो गया, और चार से मैंने तीन को गुणा किया बारह वाई हो गया। अब देखो चार से मैं छह हजार को गुणा करूंगा, चार छह चौबीस हजार। तो देखो यही तो आपका ये है ना, आ, बेसिक है ना, यही तो आप सीख रहे हैं मुझसे समीकरण का विलोपन विधि। और इसे जब दो चार सवाल में करेंगे ऐसा ही आपको सीखने आ जाएगा। अलग से सीखने के बाद फिर भूल जाके फिर सीखना, इतना सब अब परीक्षा सामने आ गया, वक्त तो नहीं है ना। अब देखो तो यहां पर एक चीज देखा आपने, इस जैसे ही ट्रिक्स को, इस एलिमिनेशन ट्रिक्स को या विलोपन विधि को लगाया, ये आपका दोनों तरफ बीस एक्स बीस एक्स हो गया, मतलब अब एक्स कट जाएगा। अब देखिए किसी बीज गणित में घटाया कैसे जाता है। तो देखो इसके सामने क्या है, जब भी किसी संख्या के सामने कुछ नहीं लिखा हो तो हमने क्या बोला है, वो प्लस मान लेना चाहिए। तो इसके नीचे क्या ये माइनस आ गया, यहां पे चूंकि माइनस है तो इसके नीचे क्या आएगा, प्लस आएगा। जब हम घटाते हैं तो बीजगणितीय संख्या जो है नीचे का जो है जिससे हम घटा रहे हैं उसके जो सिंबल होते हैं, चिन्ह होते हैं, वो चेंज हो जाते हैं। तो इसी तरह चूंकि इसके सामने भी प्लस है तो हमने माइनस कर दिया। अब देखो हमने लाइन खींच दिया। अब देखो 20x 20x, ये प्लस 20x है और ये क्या है, माइनस 20x है। तो ये 20 20 कट गया, क्या कि 20 से 20 घटाएंगे तो खत्म हो गया। अब देखो यहां प्लस बारह वाई है और यहां पे माइनस टेन वाई है, ठीक है ना। क्या है कि अब ये जो है ये सिंबल ले लिया है तो 12 से 10 घटेगा, प्लस से माइनस घटेगा, प्लस चूंकि बड़ा है तो ये प्लस टू वाई होगा, तो हमने इसको टू वाई लिखा, सामने अगर कुछ भी नहीं लिखा होता है तो प्लस माना जाता है। अब देखो छत्तीस हजार से हमें चौबीस हजार घटाना है, ठीक है ना। अब चौबीस हजार से छत्तीस हजार घटाएंगे तो बारह हजार होगा, तो हमने बारह हजार लिख लिया। अब एक लाइन खींच देते हैं। अब देखो टू वाई अगर चौबीस बारह हजार है तो वाई बराबर क्या होगा, छह हजार, जबकि हमें यहां पर हमें यहां पे फार्मूला को रखना था टू वाई का, तो हमें y निकालने की जरूरत नहीं थी, लेकिन मैं समझाने के लिए मेरे को यहीं से कर लेता, ये स्टेप नहीं भी करता तो चलता मुझे। अब मेरे को टू वाई बराबर कितना है भैया, बारह हजार है, तो मैं क्या ऐसे लिख सकता हूं four x minus two y बराबर सात हजार दो सौ। कहां से ये मिला मुझे? अरे यहीं से तो मिला मेरे को, four x minus two y बराबर सात हजार दो सौ है ना। अब टू वाई की वैल्यू मुझे पता है, टू वाई की वैल्यू मेरी कितनी है, बारह हजार है, तो मैं यहां पे टू वाई की वैल्यू को रख देता हूं तो फोर एक्स माइनस बारह हजार बराबर सात हजार दो सौ। अब देखो मैं फोर एक्स की वैल्यू मुझे चाहिए ना, मुझे टू वाई की वैल्यू तो मिल गई है, और मुझे पूछा गया ए की आय, ए की आय तो फोर एक्स है, तो फिर मैं टू वाई के बारह हजार को इधर अगर लेके चला जाता हूं सात हजार दो सौ की तरफ, तो मुझे फोर एक्स मिल जाता है, और फोर एक्स ही तो मुझे चाहिए, क्या कि यही तो ए की आय है। तो हमने क्या किया, फोर एक्स बराबर इधर लाइन खींच दिया एक, फोर एक्स बराबर जो है सात हजार दो सौ, और यहां से चूंकि माइनस चल के गया था तो ये क्या हुआ, प्लस हो गया। ट्रांसपोज याद है ना दोस्त, तो सात हजार दो सौ बारह हजार क्या उन्नीस हजार दो सौ हो गया, तो फोर एक्स बराबर उन्नीस हजार दो सौ हो गया, और फोर एक्स बराबर क्या ए की आय है, तो हमें ए की आय ही तो पूछा है, तो ए की आय जो है उन्नीस हजार दो सौ हो गया। तो आशा करता हूं ये सब थोड़े अगर आप पहले विलोपन विधि से समीकरण नहीं सीखे थे तो शायद थोड़ी सी आपको समझने के बाद भी हिचक होगा, लेकिन इस सवाल को चार से पांच बार लगा दोगे ना तो ये हिचक भी खत्म हो जाएगा। आप समीकरण का भी विलोपन विधि भी सीख लिए, सवाल को भी सीख लिए। इस सवाल में देखें, बोला गया कि सीमा आयु में रीमा से आठ वर्ष छोटी है। ध्यान दीजिएगा, सीमा छोटी है, रीमा बड़ी है। यदि चार वर्ष पहले, अब ये ये जो वर्तमान का उम्र बता रहा है, अब बोलता है चार साल पहले उनके आयु का अनुपात एक अनुपात दो था, ठीक है। अब छह वर्ष बाद सीमा का आयु क्या होगा, ठीक है ना। ये सत्रह ग्यारह इक्कीस शिफ्ट वन का एसएससी जीडी में था, एकदम करंट क्वेश्चन है, अभी तो करंट क्वेश्चन ही मैं कर रहा हूं। तो पहले जो हमें करें क्या करेंगे, रीमा बड़ी है ना, रीमा को हमने एक्स ले लिया, सीमा आयु में रीमा से आठ वर्ष छोटी है, तो सीमा रीमा से आठ वर्ष छोटी है, तो सीमा अगर क्या होगा एक्स माइनस एट, क्यों रीमा एक्स लिया है, सीमा आठ वर्ष छोटी है तो एक्स माइनस एट हो गया। अब बोलता है चार वर्ष पहले, तो मैंने लिखा पहले फोर इयर्स एगो, उनके आयु का अनुपात वन अनुपात दो था। अब देखो एक क्या है, छोटा दो बड़ा है, तो फिर क्या है, हमें सीमा पहले ऊपर लेना होगा, रीना रीमा नीचे आएगी, इसे ध्यान देंगे तो क्या लिखेंगे, रीमा x माइनस फोर नीचे ले लिया रीमा को मैंने, रीमा पहले लिखा था लेकिन अनुपात में एक छोटा पहले था, तो मतलब सीमा ऊपर जाएगा, इसी को ध्यान देने के लिए उल्टा मैंने किया। अब सीमा देखो और चार साल पहले, अब देखो रीमा जो था x था, चार साल पहले, ये ठीक है ना, चार साल छोटा होगा ना, तो x से चार घटा दिया, सीमा अभी x माइनस एट है, तो चार साल पहले और चार साल छोटी होगी तो x माइनस ट्वेल्व कर दिया। ये बराबर बोलता क्या है, ये बराबर बोलता है एक बटे दो। अब आपको पता है मैंने को क्या करना है, टू से x माइनस ट्वेल्व को गुना करना है, x से x को गुना करना है। तो आप इसके ये दो सवाल अभी कर रहे हैं, दो सवाल पहले दिन भी इस तरह का करके मैंने दिखाया था। तो हम करते हैं क्या, इससे टू को x से गुना करते हैं, वन से x को गुना करते हैं, दोनों में प्लस है तो अंतर निकालते हैं। तो टू एक्स से वन एक्स गया तो क्या बच गया x। चलो ये पूरा करके मैंने दे दिया है। अब जरा देखते हैं, इधर करते हैं, बारह दूनी चौबीस, ठीक है ना, चार एकम चार, ठीक है, बारह दूनी चौबीस, दोनों के सामने माइनस है तो घटेगा, बारह दूनी चौबीस से चार घटाएंगे तो क्या होगा, बीस होगा, तो x बराबर बीस। देखिए ये थोड़ा सा कोशिश कीजिए, क्योंकि एग्जाम है आपका, स्कूल कॉलेज का नहीं है, कंपटीशन का है। आप कमजोर हैं, कमजोरी को भी दूर करना है तो बेसिक को भी बताना है, साथ साथ में छोटे में करने के तरीकों को भी सीखते जाना है, और ये केवल प्रैक्टिस से संभव है। तो x बराबर ट्वेंटी हो गया। तो आज के डेट में रीमा की उम्र जो है बीस साल है, सीमा की उम्र जो है बीस से आठ घटाएंगे तो बारह साल। अब बोलता है छह वर्ष बाद, बारह साल में सीमा की उम्र में छह साल बाद अगर पूछ रहा है, छह साल जोड़ देंगे तो अठारह साल होगा, यही होगा ना बाबा। तो सीमा बीस माइनस अठारह, सीमा बीस माइनस सॉरी बीस माइनस एट, ये क्या हुआ, x मेरा बीस निकला था, x के जगह बीस रख दिया मैंने, माइनस एट बारह साल हो गया, ये क्या हो गया, सीमा की आज की आयु है, हुआ ना। और सीमा का सिक्स इयर्स फ्रॉम नाउ, छह साल बाद, छह साल बाद है सीमा के आज की उम्र में छह साल जोड़ दिया, अट्ठारह साल हो गया, ऐसे उत्तर हो गया। तो आशा करता हूं, ये देखिए अट्ठारह साल है, तो आशा करता हूं इस सवाल को भी आप एकदम सही रूप से समझ चुके होंगे।
इस सवाल को देखें, दो संख्याओं का अनुपात नाइन इज टू फाइव है, नौ अनुपात पांच है, दो संख्या है। यदि बड़ी संख्या में आठ जोड़ा जाता है, बड़ी संख्या कौन है, नौ है, इसमें आठ जोड़ना है और छोटी संख्या से चार घटाना है। छोटी संख्या अनुपात में जो है पांच है यहाँ पर, बड़ी संख्या अगर ऐसा करते हैं, मतलब बड़ी संख्या में अगर आप आठ जोड़ देते हैं, छोटी संख्या से चार घटा देते हैं, तो बड़ी संख्या छोटी संख्या की दुगुनी हो जाती है। तो वो बड़ी संख्या निम्न में से कौन सी है? तो बोलो देखो, पहले जो है हमें अनुपात दिया है नाइन इज टू फाइव, तो इसको कैसे लिखेंगे आपको भी पता है, क्योंकि ये दूसरी क्लास है। पहले क्लास में हमने बताया है कि हमने नाइन एक्स और फाइव एक्स ले लिया, चूंकि नौ बड़ी है तो ये बड़ी संख्या हो गई। अब इसमें बोला आठ जोड़ना है तो चलो हम आठ जोड़ देते हैं, और बोला है कि छोटी संख्या से चार घटा दो, तो चलो हमने चार घटा दिया। तो बोला कि बड़ी संख्या छोटी संख्या की दुगुनी हो जाएगी, तो बराबर देखो बड़ी संख्या जो है दो लिख दिया, छोटी संख्या एक लिख दिया, हो गई ना दुगुनी। तो इसे लिखना थोड़ा समझ लें, ठीक है। अब जरा पहले बार भी हमने आ, समीकरण को हल्के से लगाया था, इस बार भी लगाते हैं। तो कैसे करेंगे? तो देखिए हम इस एक से जो है नाइन प्लस एट को गुणा करेंगे, ऐसे करेंगे, ठीक है ना। एक से अगर नाइन एक्स को गुणा करेंगे नाइन एक्स होगा, प्लस एट को गुणा करेंगे प्लस एट होगा, ठीक है ना। अब फाइव एक्स माइनस फोर को इसको जो है इस साइड में ले जाएंगे, तो मामला क्या होगा? देखो अगर मैं दो को फाइव एक्स को ले जाता हूं तो पांच दूनी दस एक्स हो गया, माइनस का माइनस गया, चार को दो से गुना किया आठ हुआ, ठीक है। अब मैं इसमें क्या करता हूं, एक चीज और मैंने को आपको बताया था, ट्रांसपोज करना, मतलब x को इधर रखूंगा, आठ को इधर ले जाऊंगा। इस ले जाने में क्या होगा, टेन एक्स जब इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, और टेन एक्स से जब प्लस नाइन घटाएंगे, माइनस दस प्लस नाइन, तो अंतर आएगा, और दस माइनस प्लस टेन में तो अंतर आएगा ना। चलिए इसको एक बार लिख के भी देख लेते हैं। तो हम हम क्या बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि प्लस नाइन एक्स, ठीक है, प्लस नाइन एक्स हम लिख रहे हैं, और ये टेन एक्स जो इधर जब जाएगा तो क्या होगा, ट्रांसपोज होगा, पक्षांतर होगा, प्लस जो है माइनस टेन एक्स में हो जाएगा। देखिए चूंकि मैं बेसिक से कर रहा हूं तो ये मेरे को करके दिखाना है, दूसरे लोग इसको मुंह से बोल के निकल जाते हैं। तो ये प्लस जिस संख्या के पहले कुछ नहीं होता है उसे प्लस, ये शायद मैं तीसरी वीडियो में बोल रहा हूं, अब तो आपको आ गया होगा। तो देखो इसमें 10 प्लस है माइनस है, मतलब क्या है, इन दोनों के बीच में अंतर मेरे को लेना है। 10 से 9 घटाएंगे तो अंतर 1 आएगा, और कौन संख्या बड़ा है, 10 बड़ा है, 10 के सामने कौन चिन्ह है, माइनस है, तो दैट मीन्स माइनस आ जाएगा। तो minus x is equal to, अब देखो इस प्लस एट को हम इधर लेके जाएंगे, जब ये प्लस एट इधर जाएगा तो ये भी तो माइनस एट में चला जाएगा, तो माइनस एट माइनस एट क्या हो जाएगा, माइनस एट माइनस एट चला जाएगा तो आठ और आठ जुड़ जाएंगे। अब देखिए मैं इधर भी माइनस है इधर भी माइनस है, दोनों को काट दिया तो x बराबर सोलह हो गया। पूछा क्या है, बड़ी संख्या कौन सी है, हमने कौन सी बड़ी संख्या मानी थी, नाइन एक्स मानी थी। अब x की वैल्यू मुझे मिल चुका है, तो फिर मेरा नाइन एक्स बराबर क्या होगा, तो सीधी बात है नौ तो रखेंगे ही और x का मान सोलह से गुना कर देंगे तो सोलह नवा एक सौ चौवालीस होता है। तो देखो सोलह गुना नौ है बराबर एक सौ चौवालीस है, तो बड़ी संख्या जो है वो एक सौ चौदह कैसे हो गई, एक सौ चौवालीस होगी। ठीक है, देख लेता हूं, नौ nine x plus eight, ten x minus eight plus eight इधर जाएगा तो माइनस एट ही हो जाएगा। नाइन इस टू फाइव, आठ जोड़ा जाए चार घटाया जाए तो x is equal to और सोलह नवा, सोलह नवा होता है आपका एक सौ चौवालीस, ठीक है ना। तो nine x is equal to one forty four, ठीक है ना। और बड़ी संख्या पूछे, आठ जोड़ने की बात नहीं हो रही है, तो एक सौ चौवालीस एकदम सही है। इस सवाल में बोला गया है पांच वर्ष पूर्व ए, बी और सी की आयु का अनुपात four is to five is to seven है, चार अनुपात पांच अनुपात सात है। उनके वर्तमान आयु का योग एक सौ पैंतीस वर्ष है। देखिए ये अनुपात जो बोल रहा है पांच वर्ष पहले का बोल रहा है। अब फिर पूछता है अब तीन वर्ष बाद बी और सी की आयु का योग क्या होगा, और यहां पे आंसर है। तो पहले जो पांच वर्ष पहले अनुपात जो लिया था उसको हम लिख देते हैं, और यो पहले क्या था एक सौ पैंतीस वर्ष था। अब अगर पांच वर्ष पूर्व है, ठीक है ना, तो अगर मैं इसमें अभी का अनुपात क्या होगा, तीनों का पांच पांच वर्ष का हम जोड़ेंगे, जोड़ने के बाद क्या होगा, ये 150 होगा। पांच वर्ष पूर्व है एक, अच्छा वर्तमान में आयु का योग, सॉरी सॉरी वर्तमान में आयु का योग जो है 135 है और पांच वर्ष पूर्व जो था तो ए का पांच वर्ष, बी का पांच वर्ष, सी का पांच वर्ष, तीन पांच वर्ष मिलके कितने होंगे, पंद्रह साल होंगे। तो हमने 135 जो वर्तमान आयु है उससे पंद्रह साल हमने घटा दिया, तो हमारा ये 120 साल क्या आया, पांच साल पहले ए बी सी के आयु का योगफल, ठीक है ना। हम पांच साल नहीं घटाए, देखें यहां पंद्रह साल घटाए, क्यों, ए का पांच साल, बी का पांच साल तो पांच पांच दस हो गया, सी का पांच साल तो पांच पांच दस और पांच पंद्रह, इसलिए हमने 135 से पंद्रह घटा दिया। क्लियर हो गया। जब ये 120 जब योगफल है, अनुपात कितना बोल रहा है, four is to five is to seven, ठीक है, तो ये लिख दिया। तो इसको तो हम ऐसे लिखेंगे ना, अनुपात की दूसरे दिन की क्लास है, पहले दिन की क्लास में हमने देखा है four is to five is to seven को कैसे लिखते हैं, four x five x seven x. अब देखो ये योगफल बता रहा है, तो इसे भी तो जोड़ना होगा ना हमें, तो चलो जोड़ते हैं, सात पांच बारह, बारह चार सोलह, सोलह एक्स हो गया। अब देखो सोलह एक्स बराबर क्या हुआ, सोलह एक्स बराबर एक सौ बीस है, सोलह एक्स मतलब तीनों की उम्र का योगफल बराबर एक्स है, तो <coughs> एक्स के बराबर क्या होगा। अब देखो यही तो ट्रांसपोज है ना, ये 16 और एक्स गुना के चिन्ह में है, तो ये 16 जब इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, ट्रांसपोज याद आ रहा है ना, जिसको पक्षांतर करते हैं, तो इसलिए 16 बटे में आया। क्या कि हम बेसिक के साथ साथ कर रहे हैं ना, अगर हम 16 को हम 120 से काटेंगे तो कितना होगा दोस्त, तो अच्छा सॉरी, अब मेरे को किसका चाहिए, इसको हम नहीं काट रहे हैं क्योंकि काटेंगे तो दशमलव में आ जाएगा। हमें बोला है बी और सी के आयु का योग, तो बी और सी के आयु का योग कितना होगा, बी का कितना है, बी का देखो पांच है, सी का कितना है सात है, पांच और सात जोड़ते हैं, फाइव एक्स और सेवन एक्स जोड़ते हैं तो क्या है बारह एक्स। अब देखो एक्स बराबर एक सौ बीस बटे सोलह था, बारह क्या है गुना में है, एक्स बराबर एक सौ बीस बटे सोलह, बारह एक्स मतलब बारह को हमने एक्स के साथ गुना किया, इसलिए एक सौ बीस बटे सोलह को भी हमने बारह से गुना कर दिया, ठीक है। चलिए अब काटते हैं, अब काटते हैं तो यहां पर चार से काटते हैं, चार चौके सोलह हो गया, ठीक है ना, ये चार तिया बारह हो गया, अब ये चार से जब हमने तीस, एक सौ बीस को काटा तो तीस हो गया, ठीक है। और जब तीस और तीन को गुना करेंगे तो आप भी जानते हैं कितना होगा, नब्बे होगा। तो बारह एक्स बराबर नब्बे। तो मतलब क्या है, आज से पांच साल पहले जो दोनों का उम्र, किसका, बी और सी का उम्र जो है नब्बे साल है, और पांच साल पहले, अभी पूछ रहा है क्या तीन साल बाद क्या होगा, तो ध्यान से समझिए, नब्बे क्या था पांच साल पहले, कितने लोगों का था, दो जन का था। तो हमने दो गुना पांच किया ना, दो जन थे, पांच साल पहले थे, पांच साल पहले ये था और दो जन का उम्र है ये, पांच साल पहले का था, तो दो गुने पांच करके अभी ये कौन सा उम्र हुआ, ये आज का उम्र हुआ। और हमें चाहिए क्या, तीन साल बाद का। तो इसमें क्या करेंगे, दो गुना तीन, तीन साल करके दो जन का छह साल और बढ़ा देंगे, तो नब्बे और दस एक सौ, तीन दूनी छह बराबर एक सौ छह साल। तो इस तरह से इसका उत्तर जो है आपका एक सौ छह साल आया। तो आशा करता हूं कि इस सवाल को आप एकदम सही से समझ चुके होंगे। ये जो है आपको सोलह ग्यारह इक्कीस की शिफ्ट दो में एसएससी जीडी में आया हुआ था। कल का भी जो क्लास है छह बजे होगा। कभी-कभी होता है कि नेट वगैरह के प्रॉब्लम के चलते थोड़ा सा छह दस छह पंद्रह भी हो जाते हैं। मैं पूरा कोशिश करता हूं कि छह बजे से क्लास शुरू कर पाऊं। और अभी देखिए, ये जो अनुपात का क्लास है ये पांच क्लास में आपका पूरा कोर्स खत्म होगा। हमने दो क्लास किया हुआ है और आज चौथा दिन चल रहा है। अब हम लाभ और हानि पे चले जाएंगे और ये अनुपात का क्लास जो है तीन क्लास बाद में करेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए इस तरह अगर हम मिक्स कर देते हैं ना, मतलब दो दिन एक किसी क्लास को फिर आगे करते हैं, तो फिर हम जब चैप्टर्स को पढ़ते हैं, जैसे अभी लाभ हानि के चैप्टर्स को पढ़ेंगे उसके पहले अनुपात चूंकि हमने कर लिया है तो हमें अनुपात पे थोड़ा सा समझ आ चुका है, जिससे प्रॉफिट एंड लॉस के बहुत सारे सवाल जो आसानी से अनुपात से सॉल्व हो जाते हैं उसे आपको समझने में सुविधा होगा। और जाने के पहले मैं इतना ही बोलूंगा कि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब जरूर सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं, लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। तो कल शाम छह बजे फिर मिलेंगे।